जय हिंद। इकतालीस F A D field ammunition depot में आप सभी के लिए ग्रुप सी की, जिसको हम सिविलियन कहते हैं, आपकी नई भर्ती जारी हुई है। देखिएगा इस भर्ती की जो फॉर्म अप्लाई करने की लास्ट डेट रहने वाली है आपकी पाँच अगस्त लास्ट डेट है। तो अगर अभी तक आपने फॉर्म अप्लाई नहीं किया है तो अपना फॉर्म अप्लाई जल्दी जल्दी कर दीजिए। ऑफलाइन तरीके से अपना फॉर्म जो आपको अप्लाई करना है। फॉर्म किस प्रकार से अप्लाई करना है इसका एक जो वीडियो हमने बनाया हुआ है उस वीडियो को लिंक आपको इस वीडियो को डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा, वहाँ से आप वीडियो चेक कर सकते हैं। देखिएगा अगर आपने अपना फॉर्म अप्लाई कर दिया है, क्योंकि बहुत सारे कैंडिडेट हैं उनके डाउट आ रहे थे कि उन्होंने अपना फॉर्म तो अप्लाई कर दिया लेकिन कुछ डॉक्यूमेंट हैं जो उनके मिस हो गए या फिर उनके जो प्रॉपर एक डिटेल है डॉक्यूमेंट की वो उनको नहीं थी, तो इस कारण से उनको जो फॉर्म है उन्होंने गलती कर दी। तो यहाँ पर हम डिस्कस करने वाले हैं कि कौन कौन से डॉक्यूमेंट है वो आपको यहाँ पर ATTACH करने चाहिए थे अपने फॉर्म के साथ। तो आपने फॉर्म अप्लाई कर दिया है तो भी आपको ये वीडियो देखनी चाहिए, और अगर नहीं किया है तो अपना फॉर्म अप्लाई आप करने वाले हैं तो भी इस वीडियो को आपको जरूर देखना है। तो चलिएगा बिल्कुल जो ऑफिशियल नोटिफिकेशन है उसके साथ साथ हम आपको जो पूरी डिटेल है फॉर्म के साथ डॉक्यूमेंट ATTACH करने की वो आपको बताते हैं। तो यहाँ पे देखिएगा हमने आपका जो ऑफिशियल नोटिफिकेशन है वो ओपन किया हुआ है और यहाँ पर कौन कौन से डॉक्यूमेंट आपको ATTACH करने हैं अपने फॉर्म के साथ उसकी जो डिटेल दी गई है वो यहाँ पर आप लोग देख सकते हैं। सबसे पहले देखिएगा आपको क्या करना है, अपना जो फॉर्म है वो आपको फिल करना है। आपके फॉर्म में जितने भी पेज हैं, चलिए एक बार आपको पेज दिखा देता हूँ। आपको जो फॉर्म है उसमें एक पेज आपका ये देखने को मिलेगा, उसके बाद जो अगला पेज है आपका वो आपका ये है आपका सेकंड पेज। इसके बाद देखिए जो तीसरा पेज है आपका वो आपका ये पेज है जिसको हम WILLINGNESS CERTIFICATE कहते हैं, जो कि बहुत ही इंपॉर्टेंट है और अच्छे तरीके से आपको फिल करनी है। इसके बाद अगला पेज है आपके कॉल लेटर का, यानी कि आपके एडमिट कार्ड का। तो देखिएगा जो मैंने पेज आपको दिखाए हैं, टोटल कितने पेज दिखाए हैं आपको, चार पेज दिखाए हैं, जिसमें दो फॉर्म आपके डिटेल के हैं, एक फॉर्म आपका कॉल लेटर का और एक फॉर्म आपका जो WILLINGNESS CERTIFICATE है उसका है। तो देखिए यहाँ पर ये चार जो पेज है ना वो आपको अपने हैंड रिटर्न से अपने हाथ से फिल करने हैं और इनको ओरिजिनल आपको भेजना है। क्लियर हो गई बात। इनको फिल किस प्रकार से करना है इसके ऊपर हमने डिटेल में वीडियो बनाई हुई है, उस वीडियो का लिंक आपको इस वीडियो को डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा, वहां से आप वीडियो चेक कर सकते हैं। तो पहली बात हो गई है कि जो फॉर्म है चार फॉर्म ये आपको फिल करने हैं अपने हाथ से। उसके बाद देखिए डॉक्यूमेंट कौन कौन से लगाने के साथ। सबसे पहले आपको क्या करना है कि आपको पता है आप जो भी फॉर्म अप्लाई करते हैं उसमें एक लिफाफा होता है, एक एनवेलप होता है सेल्फ एड्रेस का, जिसमें आपका खुद का पता होता है और आपका जो एडमिट कार्ड आता है वो उसी लिफाफे में आपका आता है। तो उसमें क्या करना है आपको, एक सेल्फ एनवेलप, आपका जो सेल्फ एड्रेस है उसका जो एनवेलप होता है उसके ऊपर जो टिकट लगानी है आपको कितने रुपये की लगानी है, पच्चीस रुपये की जो टिकट है आपको डाक टिकट लगानी है। केवल एक ही एनवेलप आपको भेजना है। इसमें देखिएगा अब आपको जो डॉक्यूमेंट लगाने हैं वो कौन कौन से लगाने हैं अपने फॉर्म के साथ। देखिए अब देखिए जो पहला डॉक्यूमेंट है वो आपका बर्थ सर्टिफिकेट का, यानी कि आपकी जो जन्म प्रमाण पत्र है उसकी जो फोटोकॉपी है वो आपको लगानी है। लेकिन अगर आपके पास अपना बर्थ सर्टिफिकेट नहीं है कोई दिक्कत नहीं, आपकी जो टेंथ की मार्कशीट है वो आपके बर्थ सर्टिफिकेट की जगह आपकी जो है काउंट की जाएगी। तो आपको फोटोकॉपी लगानी है। देखिए जितने भी डॉक्यूमेंट आपको मैं बताने वाला हूँ उन सभी की जो फोटोकॉपी है वो आपको लगानी है। ये बात मैं अपनी तरफ से नहीं बोल रहा हूँ, देखिए नोटिफिकेशन में लिखा हुआ है कि please do not forward original certificate with the application, यानी कि एप्लीकेशन के साथ आपको कोई भी जो ओरिजिनल डॉक्यूमेंट है वो आपको नहीं लगाने हैं। अब जो सबसे बड़ा एक डाउट है आपका वो MEDICAL CERTIFICATE को लेकर के आपको ओरिजिनल भेजनी है या फिर फोटोकॉपी भेजनी है। देखिएगा यहाँ पे लिखा हुआ है कि मेडिकल जो सर्टिफिकेट आपकी किस चीज़ की, आपकी फिजिकल फिटनेस की, वो आपको भेजनी है। अब ये किस सेक्शन में है, आपके डॉक्यूमेंट के सेक्शन में है, और डॉक्यूमेंट आपको किस प्रकार से भेजने हैं। देखिए लिखा हुआ है कि आपकी जो सेल्फ अटेस्टेड कॉपीज हैं वो आपको भेजनी है। देखिए लिखा हुआ कि candidates are advise to attach self attested copies of following document, यानी कि जो भी डॉक्यूमेंट हम आपको बताने वाले हैं यहाँ पे उन सभी की फोटोकॉपी ही लगानी है। तो इसका मतलब है कि आपको जो MEDICAL CERTIFICATE है ना उसकी भी फोटोकॉपी ही आपको लगानी है, ओरिजिनल आपको नहीं भेजनी है। ओरिजिनल क्यों नहीं भेजनी है, मान लीजिए आपका कॉल लेटर आ जाता है और उस टाइम आपने जो अपनी MEDICAL CERTIFICATE लगाई थी वो आपसे ओरिजिनल आपसे मांग ली जाती है वेरिफिकेशन के लिए, तब आप कहाँ पर जाएंगे अगर आपने ओरिजिनल अपने फॉर्म में ही लगा दी तो। तो इसलिए मैं आपको एडवाइस देता हूँ कि प्लीज़ जो मैं खुद से नहीं बता रहा हूँ, जो नोटिफिकेशन में लिखा हुआ है उसी के अकॉर्डिंग आपको बता रहा हूँ कि प्लीज़ जो आपकी MEDICAL CERTIFICATE है ना वो आपको फोटोकॉपी ही लगानी है, क्योंकि अगर आपका कॉल लेटर आ जाता है तो वेरिफिकेशन के टाइम अगर आपसे उन्होंने चाहा तो आपकी जो MEDICAL CERTIFICATE हो ओरिजिनल आपसे मांग ली जाएगी। तो इसलिए आपको क्या करना है, जो फोटोकॉपी है अपने मेडिकल की वहीं लगानी है। उसके बाद देखिए जो अगला डॉक्यूमेंट वो है आपका जो कास्ट सर्टिफिकेट होती है उसको आपको लगाना है। कौन सी कौन सी का, आपको ओबीसी का, एससी का, एसटी का और आपकी जो ईडब्ल्यू सर्टिफिकेट होती है यहाँ पे देखिएगा जिसको हम इनकम एंड एसेट सर्टिफिकेट कहते हैं ईडब्ल्यूएस की, वो आपको लगानी है। तो कौन सी कैटेगरी होगी, सबसे पहले आपकी ओबीसी कैटेगरी, देन आपकी एससी, एसटी और ईडब्ल्यूएस। इसके अलावा अगर आप एक्स सर्विसमैन हैं तो आपको लगानी है अपनी सर्टिफिकेट। अगर आप गवर्नमेंट एम्प्लॉय हैं तो आपको एनओसी जिसको हम बोलते हैं नो ऑब्जेक्शन सर्टिफिकेट, वो आपको लगानी है। इसके अलावा अगर आप स्पोर्ट्स पर्सन हैं तो आपको जो स्पोर्ट्स की आपकी सर्टिफिकेट है वो आपको लगानी है। तो ये चीज़ें हो गई आपकी जो कास्ट सर्टिफिकेट है, अपनी जो आपके एक्सपीरियंस की सर्टिफिकेट है वो आपको यहाँ पर ATTACH करनी है। उसके अलावा देखिए और से और जो आपके इंपॉर्टेंट डॉक्यूमेंट है वो आपको लगानी है। देखिए यहाँ पर है कि आपकी जो एजुकेशन क्वालिफिकेशन है उसकी जो सर्टिफिकेट की फोटोकॉपी है वो आपको लगानी है। अब बहुत सारे जो कैंडिडेट हैं इसमें सबसे बड़ी दिक्कत करते हैं, जो गलती करते हैं वो यहीं पे करते हैं। गलती क्या करते हैं कि मान लीजिए आपने फॉर्म अप्लाई कर दिया किसका, जेओए का, इसमें क्या होता है कि आपकी जो क्वालिफिकेशन होती है ना वो आपकी प्लस टू मांगी गई। तो बहुत सारे कैंडिडेट क्या करते हैं कि अपने जो प्लस टू की जो सर्टिफिकेट है केवल वहीं लगा देते हैं, लेकिन ऐसा नहीं करना है। जो आपकी सर्टिफिकेट यहाँ पर काउंट होगी अपने टेंथ क्लास से आपकी काउंट होने वाली है, यानी सबसे पहले आपको अपनी जो टेंथ की सर्टिफिकेट है वो आपको लगानी है। उसके बाद आपको जो प्लस टू की सर्टिफिकेट है वो आपको लगानी है। अगर मान लीजिए आपका जो फॉर्म है, आपने मान लीजिए जो मटेरियल असिस्टेंट की पोस्ट है उसके अप्लाई किया है, तो उसमें क्या है आपकी ग्रेजुएशन बेस पर आपकी भर्ती है। तो आपको क्या करना है कि सबसे पहले अपने जो टेंथ की सर्टिफिकेट है वो आपको लगानी है। उसके बाद नंबर दो पे आपको प्लस टू की, नंबर तीन आपको जो अपने ग्रेजुएशन की सर्टिफिकेट है, डिग्री है, आपको वो लगानी है। तो इस प्रकार से अपने शुरू से लेकर दसवीं से लेकर आपकी जो क्वालिफिकेशन है वहीं जो क्वालिफिकेशन की आपकी फोटोकॉपी है वो आपको ATTACH करनी है। तो गलती नहीं करनी है, ध्यान से एक एक डॉक्यूमेंट को आपको अच्छे से तरीके से ATTACH करना है। तो बात होगी किसकी, क्वालिफिकेशन की। अब देखिएगा जो अगली आपकी जो सर्टिफिकेट है मैंने आपको बता दिया, अगर आप एक्स सर्विसमैन हैं, अगर आप गवर्नमेंट एम्प्लॉय हैं तो आपको जो अपनी सर्टिफिकेट एनओसी वगैरह आपको लगानी होगी। इसके बाद देखिएगा अगर आपने जो इकतालीस FAD में आपकी भर्ती जारी हुई है तो अगर आपने इकतालीस FAD में एम्प्लॉयमेंट जो एक्सचेंज होता है आपका उसमें अपना नाम दर्ज करवाया हुआ है तो आपको जो सर्टिफिकेट है वो ATTACH करनी है। अगर नहीं करवाया है तो कोई दिक्कत नहीं है। वैसे बहुत से कम आपको बाई चांस एक या दो ही कैंडिडेट ऐसे देखने को मिलने वाले हैं जिन्होंने यहाँ पर अपना जो एम्प्लॉयमेंट एक्सचेंज में नाम दर्ज करवाया होगा, तो कोई दिक्कत नहीं लेनी है। अगर आपने नाम दर्ज करवाया है तो अपनी जो सर्टिफिकेट है वो आपको ATTACH कर देनी है। उसके बाद देखिए ई डब्ल्यू की सर्टिफिकेट मैंने आपको बता दिया कि वो आपको ATTACH करनी है। उसके बाद देखिएगा यहाँ पर लिखा हुआ कि दो आपकी जो additional recent passport size photograph हैं वो आपको लगानी है, यानी कि एक मसला आपको दूंगा, इसमें भी बहुत सारे जो कैंडिडेट हैं वो गलती करने वाले हैं। गलती क्या करेंगे कि मान लीजिए आपके जो फॉर्म है उसमें फोटो दो लगने वाली है, एक आपकी फॉर्म के ऊपर लगेगी और एक आपकी जो आपका कॉल लेटर है, एडमिट कार्ड है, उसके ऊपर लगने वाली है। तो कैंडिडेट क्या करेंगे, अपनी दो फोटो जो फॉर्म में लगने वाली हैं वो अलग से एक अलग फोटो अप्लाई कर देंगे और जो दो फोटो आपको साथ भेजने हैं ना वो अलग से भेज देंगे। लेकिन ऐसा नहीं करना है, जो दो फोटो आप फॉर्म में लगाने वाले हैं वो फोटो और दो फोटो आप जो यहाँ पे देखिए साथ में भेजने वाले हैं ना वो आपके चारों फोटो सेम होने चाहिए, अलग नहीं होनी है। इसके बाद आपको एक काम और करना है, जो दो फोटो आप साथ में भेज रहे हैं ना उनके पीछे अपना नाम और फादर नेम वो भी आपको लिख देना है, क्योंकि आपको जो फोटो मान लीजिए अगर इधर उधर हो जाती है तो उनको पहचानने में दिक्कत नहीं होगी। अगर आपके फोटो के पीछे आपका नाम और जो फादर नेम है वो लिखा हुआ होगा तो, तो आपको ध्यान रखना है दो passport size photograph coloured photograph होनी चाहिए पासपोर्ट साइज की, वो आपको अपने फ़ोन के साथ भेजनी है, पीछे अपना नाम और जो फादर नेम है वो आपको लिखना है। हो गई बात। उसके बाद देखिए अगर आप स्पोर्ट्स पर्सन हैं, मैंने आपको बता दिया अपनी सर्टिफिकेट है वो आपको लगानी है। इसके बाद देखिएगा आपको जो एक और मेन चीज़ आपको लगानी है वो आपकी एक आईडी प्रूफ। आईडी प्रूफ कौन सा, जो आपका गवर्नमेंट ऑफ इंडिया के द्वारा वैलिड आपकी आइडेंटिटी प्रूफ होती है वो आपको लगानी है। इसमें कौन कौन सी चीज़ आपकी काउंट की जा सकती हैं, एक आपका वोटर कार्ड, एक आपका ड्राइविंग लाइसेंस, आपका पासपोर्ट या फिर आपका आधार कार्ड। इनमें से कोई भी एक डॉक्यूमेंट आपको लगाना है। किस क्या लगाना है, फोटोकॉपी लगानी है, ओरिजिनल आपको नहीं लगाना है। उसके बाद देखिएगा यहाँ पर जो MEDICAL CERTIFICATE है वो आपकी बताई गई है, वो हमने डिस्कस कर लिया है। उसके बाद देखिएगा जो कॉल लेटर है, यहाँ पे देखिए इसके लिए स्पेशल इंस्ट्रक्शन दिया हुआ है कि जो कॉल लेटर है वो आपको यहाँ पर ATTACH करना है। तो यहाँ पर देखिए जितने भी डॉक्यूमेंट मैंने आपको बताए हैं वो सभी आपको अच्छे से और ध्यान से फिल करने हैं। तो एक बार शॉर्ट में आपको डॉक्यूमेंट बता देता हूँ कौन कौन से लगाने हैं। सबसे पहले जो चार पेज आपके एप्लीकेशन के वो आपको लगाने हैं, जिसमें दो पेज आपके फॉर्म के आपकी डिटेल के होंगे, एक फॉर्म आपका WILLINGNESS CERTIFICATE का होगा और एक फॉर्म आपका एडमिट कार्ड का होगा। इसके बाद अपनी टेंथ की सर्टिफिकेट, अपने प्लस टू की सर्टिफिकेट और अगर आपने ग्रेजुएशन बेस पे अप्लाई किया है तो फॉर्म आपकी ग्रेजुएशन की सर्टिफिकेट। उसके बाद अपना एक डोमिसाइल भी आपको जो है ATTACH करना है। इसके बाद एक जो आइडेंटिटी प्रूफ होता है वो आपको ATTACH करना है। अपने जो MEDICAL CERTIFICATE है वो ATTACH करनी है। और अगर आप जो कास्ट सर्टिफिकेट किसी भी S C, S T, O B C, E W S, अगर इन सभी से बिलोंग करते हो तो आपने जो कास्ट सर्टिफिकेट है वो आपको लगानी है। तो बस यही डॉक्यूमेंट हैं आपको जो ATTACH करने हैं अपने फॉर्म के साथ। उम्मीद करता हूँ कि अब जो डॉक्यूमेंट है उनके बारे में कोई डाउट आपका नहीं बचा होगा। और अगर आप ये डॉक्यूमेंट ATTACH करते हैं जो हमने आपको बताए हैं बिल्कुल पॉइंट वाइज, तो हम बिल्कुल श्योर हैं कि आपका जो एडमिट कार्ड है वो आएगा, कोई दिक्कत आपको नहीं आएगी। इसके बाद देखिएगा एक और देखिए जो आपका इंपॉर्टेंट पॉइंट है वो आपकी MEDICAL CERTIFICATE को लेकर। तो MEDICAL CERTIFICATE आपकी किस प्रकार से होनी चाहिए, कहाँ पर आपको बनवानी है, किससे बनवानी है, क्या उसका फॉर्मेट होना चाहिए, इसके ऊपर भी हमने अलग से वीडियो बनाई हुई है। उस वीडियो को लिंक भी आपको इस वीडियो को डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा, वहाँ से आपको कंप्लीट जानकारी दी गई MEDICAL CERTIFICATE के बारे में। तो उम्मीद करते हैं कि जानकारी जरूर से जरूर अच्छी लगी होगी। अगर इस भर्ती के बारे में कोई और डाउट का बच जाता है तो कमेंट सेक्शन आप लोगों के लिए खुला है, अपना हर एक डाउट आप यहाँ पर लिख सकते हैं, आपके हर एक डाउट को जवाब दिया जाएगा। तो जानकारी अच्छी लगी तो वीडियो को लाइक करना बिल्कुल भी मत भूलिएगा और आगे के नए अपडेट के लिए आपके अपने चैनल SUCCESS_EK JID को सब्सक्राइब जरूर कीजिएगा। जुड़े रहिए। Thanks for watching and keep supporting. जय हिंद।